Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों Bajaj Finance पे मैं कब से वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ फ्रेश बाइंग के, ट्वेंटी सिक्स्थ जुलाई, एट्थ अगस्त, उसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त। मैं डेट्स के साथ बता रहा हूँ, आप जाके इन पूरे वीडियोस को देख सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैं हर एक वीडियो में कैसे कैसे एनालिसिस किया, टारगेट बताया, अपडेट दिया। और मेरा लेटेस्ट वीडियो था सेकेंड सितंबर को। सेकेंड सितंबर पे मैं क्लियरली मेंशन कर चुका था, अगर स्टॉक 7180 का लेवल ब्रेक कर रहा है तो निकल जाना, वरना मत निकलना। और अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं, स्टॉक दूसरे दिन हाई ही 7237 पे ओपन हुआ। मैं बताया ट्रेलिंग के साथ आपको टारगेट्स लेके चलने हैं। उसके दूसरे दिन जो मैं एनालिसिस दिया सेकेंड सितंबर पे क्या-क्या होने वाला है, अब आप देख सकते हो इसका जो हाई लगा, इसका क्या हाई लगा, 7450 का हाई लगा। इसका मतलब हमारे ट्रेलिंग के साथ पूरे टारगेट अचीव हो गए। इसके ऊपर मैं कहीं पर भी लेवल नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखेंगे, मैं क्या बताया, अगर ये ऊपर का लेवल भी टच करेगा तो फॉल करेगा, या नीचे का लेवल भी टच करेगा तो फॉल करेगा, इसीलिए हम लोगों को ट्रेलिंग पे काम करना है। अब मैं करता हूँ प्रीवियस एनालिसिस डिलीट, अब देता हूँ मैं न्यू एनालिसिस। सिंपल है दोस्तों, न्यू एनालिसिस। न्यू एनालिसिस के अंदर कुछ भी नहीं है, नो ट्रेडिंग जोन है बस। ये है प्रीवियस ट्रेडेड वैल्यू, ये है उसका प्रीवियस ट्रेडेड वैल्यू जिसका हम लोगों को नीचे का लेवल भी कंसिडर करना होगा, जो इसका नीचे का लेवल इसको लग के ही है। अभी अब एक बात आप याद रखो, स्टॉक के अंदर ये जो लेवल है ये मेरे लिए नो ट्रेडिंग जोन है। नो ट्रेडिंग जोन क्यों नो ट्रेडिंग जोन है? क्योंकि स्टॉक जब तक न्यू ब्रेकआउट लेवल नहीं देता, हम लोगों के लिए स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट के अलावा दूसरा अपॉर्चुनिटी नहीं है, इसीलिए न्यू नो ट्रेडिंग जोन है। और ब्रेकआउट लेवल नहीं देता जब तक हम लोगों को रैली देखने को नहीं मिलेगा। तो अभी स्टॉक यहाँ पे क्या किया, फॉल तो किया पर मल्टीपल टाइम रिजेक्ट हो रहा है। अब इस रिजेक्शन में स्टॉक न्यू ब्रेकआउट लेवल दिया है, जो ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे है, जिसके दो लेवल निकल के आते हैं, पर मैं कंसिडर करता हूँ ये वाला लेवल 7199। अगर स्टॉक 7199 का लेवल ब्रेक कर रहा है तो दोस्तों स्टॉक में से निकलना है। आप यहाँ पे भी खरीदे हो, आप यहाँ पे भी खरीदे हो, यहाँ पे भी खरीदे हो, कैपिटल ब्लॉक नहीं होना चाहिए, सेफ रहना चाहिए, तो ये लेवल पे आपको निकलना होगा। जैसे ही ब्रेक होगा निकलना होगा। ऐसे नहीं स्टॉक ऊपर जा रहा है तो दोस्तों कॉस्ट टू कॉस्ट भी निकलना होगा, क्योंकि नो ट्रेडिंग जोन में अगर स्टॉक चला गया तो वो ब्रेकआउट देगा तो रैली होगा, तो जब मैं एंट्री करवाऊंगा, अगर ब्रेकआउट ही नहीं देगा तो डायरेक्ट फॉल होगा, क्योंकि इसका प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है, ये जगह पे है। या तो यहाँ से बाइंग जानी चाहिए या इसके ऊपर बाइंग जानी चाहिए। अब कहाँ से बाइंग जाएगा उसका भरोसा नहीं।
तो स्टॉक कभी भी हाई लेवल एक लगाता है तो प्रीवियस ब्रेकडाउन के अकॉर्डिंग वो ऊपर नीचे ट्रेड करते हुए रिजेक्ट होना चाहिए, वरना ऊपर गया तो नो ट्रेडिंग जोन होकर रिजेक्ट होना चाहिए। जैसे देखो यहाँ पे ब्रेकडाउन है, यहाँ पे रिजेक्ट हुआ, यहाँ पे रिजेक्ट हुआ, यहाँ पे रिजेक्ट हुआ, यहाँ पे रिजेक्ट हुआ और यहाँ पे भी रिजेक्ट हो रहा है। इसका मतलब ये स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस जोन रहेगा। स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस जोन ब्रेकआउट के जैसा काम करेगा, तो ब्रेकआउट पे एंट्री लेना सही रहेगा। नो ट्रेडिंग जोन में एंट्री लेना मेरे हिसाब से सही नहीं है, तो स्टॉक को अवॉइड करो जब तक ब्रेकआउट नहीं मिलता। यही था मेरा लेटेस्ट अपडेट Bajaj Finance पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.